नमस्कार दोस्तों, Dhanvantari Kripa हेल्थ चैनल में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं है कि पानी से ही जो आपकी शुगर है वो ठीक भी हो सकती है और कभी ठीक भी नहीं हो सकती है। अब आप सोचेंगे कि मैं ये क्या बोल रहा हूँ कि पानी से शुगर कैसे ठीक हो सकती है। दोस्तों, पूरे एग्जैक्ट पॉइंट से मैं आपसे बात कर रहा हूँ और किस ढंग से, किस रीज़न से मैं ये बात बोल रहा हूँ, ये इस वीडियो के अंदर आप देखेंगे। दोस्तों, अब आगे बढ़ने से पहले सभी माता भाइयों बहनों से निवेदन करता हूँ कि इस वीडियो को इतना शेयर करें कि सब लोगों तक पहुँचे। जो भी पानी पीने का जो आपका तरीका है वो गलत है, मुझे पता है, मैं तभी ये वीडियो डाल रहा हूँ। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करते जाइए और इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि देखा क्या होगा, हम सभी लोग करते हैं, लेकिन कम से कम इस चीज़ को शुगर वाले पेशेंट ना करें। होता क्या है, जैसे गर्मियाँ होती हैं, गर्मियों के मौसम में हम क्या करते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स या फ्रिज का पानी ये ज़्यादा पीते हैं। अगर आपको ठंडी बोतल ना मिले फ्रिज की या जैसे कोल्ड ड्रिंक पीते हैं तो उसको आप बेकार समझते हैं। दोस्तों, बहुत बड़ा कारण है, बहुत सारे बच्चों को और बहुत सारे ऐसे लोगों को इस पानी से भी शुगर होती है। जैसे कोल्ड ड्रिंक्स हो गया आपका, ये दूसरा फ्रिज का पानी हो गया, वो कैसे हुआ? दोस्तों, होता ये है कि आपकी जो जठराग्नि है वो सर्दियों में अधिक प्रदीप्त होती है। पाचन क्रिया सर्दियों में बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती है और गर्मियों में हमारी पाचन क्रिया जो है मंद पड़ जाती है। अब होता क्या है कि जैसे हमारी पाचन क्रिया मंद है, अंदर ठंडा है और ऊपर से आप क्या करेंगे, फ्रिज का या पानी पिएंगे या कोल्ड ड्रिंक्स पिएंगे, तो होगा क्या कि जो आपकी अंदर उस अग्नि है वो और कम हो जाएगी। और आपने ये भी देखा होगा कि जितना आप गर्मियों को में कोई तला भुनी चीज़ खाते हैं वो आपका पेट में अफारा हो जाएगा, पेट एकदम फूल जाएगा, आपको पेट में जलन हो जाएगी, गैस हो जाएगी पेट में। तो दोस्तों, एक बहुत बड़ा कारण है क्योंकि ये शुगर जो है वो डाइजेस्टिव सिस्टम से ही रिलेटेड है। तो कोशिश ये करिए कि कम से कम गर्मियों में आप ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक ना पिएं। मैंने ऐसे ऐसे बच्चे देखे हैं, चार साल का बच्चा होगा, पूरी तीन सौ एम एल की बोतल जो है गड़क कर जाएगा।
अब बताइए कि ऐसे बच्चों को शुगर होगी कि नहीं होगी, उसका ऑटो इम्यून सिस्टम जो है या इम्यून सिस्टम है वीक होगा। दूसरा कि आप कितनी भी जो सर्दियों में जैसे हम कोई भी चीज़ खाते हैं, अगर गर्मियों में हम गर्म चीज़ खाते हैं तुरंत बीमार पड़ जाते हैं, मतलब उस चीज़ को पचा नहीं पाएंगे, क्योंकि पहले ही जो गर्मियों में हमारा जो पित्त की वृद्धि है वो ज़्यादा हो जाती है। अब सर्दियों में क्या हो जाता है कि उल्टा है इसके, जो हमारी जठराग्नि है वो क्या होता है, उसमें अग्नि बहुत होती है, और गर्मियों में क्या होता है, वो अग्नि मंद होती है, सर्दियों में वो अग्नि तेज होती है। लेकिन हम उल्टा क्या करते हैं, सर्दियों में हम गर्म पानी पीते हैं, ये बहुत सारे लोग करते हैं। सर्दियों में हम गर्म पानी पीते हैं और जिसकी वजह से वो पहले ही गर्म है उसको हम और आग दे देते हैं। कोशिश करिएगा कि जैसा जैसे गर्मियों का मौसम है जितना ऑटोमेटिकली पानी जिस लेवल के जिस टेम्परेचर के घड़े का पानी पीना चाहिए, घड़े का पानी पिएंगे जिस लेवल के ऊपर है उसका टेम्परेचर वो पानी पीजिए। और सर्दियों में जिस लेवल के ऊपर आपके घड़े में पानी का टेम्परेचर है उसी टेम्परेचर के अनुसार आप पानी पीजिए। ये मैं शुगर की बात नहीं कर रहा हूँ, बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ आपके अंदर से जन्म ले लेती हैं ऐसी गलत चीज़ें करके। पानी का ही इतना प्रभाव आप कभी आजमा लेना। बहुत सारे लोग जैसे अब सर्दियाँ शुरू होने वाली हैं, गर्म करके पिएंगे और अपने आप को बीमार करेंगे। तो सर्दियों में एक चीज़ कहूँगा, जितने भी शुगर के पेशेंट हैं या आम लोग भी हैं, कृपया इस तरह से पानी ना पिएं। आप सर्दियों में भी घड़े का पानी पीजिए, ना कि उसको बॉईल करके या गर्म करके पिएं। अगर आप बॉयल्ड पानी भी पीते हैं तब भी उसको पहले ठंडा होने दीजिए, जो नॉर्मल मौसम के हिसाब से टेम्परेचर रहता है उसी टेम्परेचर या उसी लेवल का आपको पानी पीना चाहिए। तो दोस्तों ये बात छोटी सी है लेकिन बड़े पते की बात कर रहा हूँ क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस है ये। और दोस्तों जितने भी मेरे शुगर के पेशेंट हैं, जिन लोगों को हम ट्रीट करते हैं, सारी बातें समझाते हैं कि आपने ये नहीं खाना है, ऐसे करना है, क्योंकि छोटे छोटे टिप्स जो हैं वो ही आपके ऊपर कई बार जैसे गलतियाँ होती हैं जिनको आप नहीं जानते हैं और वही चीज़ जो है भारी पड़ जाती है हम पे। और बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से लोगों में विश्वास हो चुका है कि शुगर ठीक नहीं होती, लेकिन शुगर ठीक होती है, ये आपके ऊपर होता है और आपके खान पान पर होता है। और जो आप कोई भी जैसे हम हर्बल चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, हर्बल चीज़ें देते हैं, वो उनके ऊपर निर्भर होता है। तो दोस्तों मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।